Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूं Pragati. तो आज मैं आपके साथ एक Ajio की kurti के लुक share करने वाली हूं, जो कि kurti मैंने अभी यहाँ पर पहनी हुई है, ब्लू कलर की kurti. इसी से मैं डिफरेंट डिफरेंट तरह के लुक्स को क्रिएट करूँगी। मैंने अपने वार्डरोब से कुछ जैकेट्स, कुछ दुपट्टास और कुछ स्कर्ट्स, कुछ प्लाजोज निकाले हैं और उन्हीं को मिक्स एंड मैच करके मैं ये वीडियो को बनाने वाली हूँ आज। और इसी एक kurti से मैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके से लुक्स share करने वाली हूँ आपके साथ। तो चलिए मैंने लुक्स कैसे क्रिएट किए हैं और अगर आपके वार्डरोब में भी इसी टाइप के कुछ कपड़े हैं तो उसी तरीके से आप प्लेन एक की कोई भी ब्लू कलर की kurti हो या रेड या येलो आपके पास kurti हो तो इसी तरह के लुक्स को क्रिएट कर सकते हैं। मैंने ये लुक्स कैसे क्रिएट किए हैं तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो फर्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर बेल्ट का यूज़ किया है, क्योंकि ये kurti मुझे थोड़ी लूज़ है तो इसलिए मैंने बेल्ट लगाई है। और उसके बाद मैं यहाँ पर ये रैप्रॉन यूज़ कर रही हूँ। तो kurti को मैंने यहाँ पर टक इन किया है और एसेसरीज़ में मैंने यहाँ पर ये वाइट रंग की वैली और ऑक्सीडाइज ज्वेलरी का यूज़ किया है सिल्वर कलर की। तो हमारा फर्स्ट लुक रेडी हो चुका है। तो इस kurti को मैंने आजियो से लिया था। अगर आप ये kurti परचेज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो चलिए आइए अब चलते हैं सेकंड लुक की तरफ। सेकंड लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर वही रैप्रॉन का यूज़ किया है और इस रैप्रॉन को मैंने अंदर से पहना है और kurti को बाहर की तरफ रखा है और हमारा सेकंड लुक भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैंने एसेसरीज़ में बहुत ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं किया है, आप चाहें तो एक वॉच या ब्रेसलेट यूज़ कर सकते हैं। चलिए आइए अब चलते हैं थर्ड लुक की तरफ। थर्ड लुक में मैंने थोड़ा रेड कलर को इंक्लूड किया है। इसमें मैंने बेल्ट में रेड कलर का फ्लावर लगा लिया है और रेड कलर के इयररिंग्स पहन लिए हैं। ये मेरे चेन इयररिंग्स हैं और मैंने यहाँ पर पर्स में रेड कलर का पर्स लिया है। तो ये लुक बिल्कुल हमारा चेंज हो चुका है। तो रेड कलर का टच देते हुए मैंने इसमें ये रेड कलर इंक्लूड किया है। पर्स को आप अपने अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कैरी कर सकते हैं, जो कि मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। अलग अलग तरीके से पर्स को कैरी करके आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग पर्स को ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर जस्ट आइडिया के लिए आपको पर्स यूज़ करके दिखाया है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर मैंने एसेसरीज़ का बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, इस लुक को मैंने सिंपल ही रखा है। आप चाहें तो एसेसरीज़ इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे कि वॉच, ब्रेसलेट। तो चलिए आइए अब अब चलते हैं फोर्थ लुक की तरफ। फोर्थ लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा इंडियन टच दिया है। इसमें मैंने प्लाजो और दुपट्टा इंक्लूड किया है और ये भी रेड कॉम्बिनेशन में है, तो दुपट्टे में भी थोड़ा सा रेड कलर और प्लाजो में भी, और हमारा ये फोर्थ लुक बिल्कुल रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैंने दुपट्टे को दो वेरिएशन में कैरी करके दिखाया है। फर्स्ट में मैंने ओपन दुपट्टा रखा है और सेकंड में मैंने प्लीट्स लगाई हैं। आप अपने अकॉर्डिंग अपने दुपट्टे को रख सकते हैं। तो चलिए आइए अब चलते हैं फिफ्थ लुक की तरफ। फिफ्थ लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर एज it is kurti को वैसा ही रखा है जैसे कि ये kurti आई थी। ये kurti इसी लुक में है और इसमें मैंने जस्ट बेल्ट को इंक्लूड किया है। और मैंने ज्वेलरी में यहाँ पर ये ऑक्सीडाइज ज्वेलरी पहनी है, नेक पीस है ये ऑक्सीडाइज ज्वेलरी का और ये वाइट रंग की वैली।
सिक्स्थ लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर बस उसी में थोड़े चेंजेस किए हैं। मैंने यहाँ पर ये डेनिम जैकेट का यूज़ किया है और ऑक्सीडाइज ज्वेलरी का यूज़ किया है। इस kurti में जो ये आप बेल्ट देख रहे हैं, ये एक diy बेल्ट है और इस बेल्ट का वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए आइए अब अब चलते हैं नेक्स्ट लुक की तरफ। ये हमारा सेवन्थ लुक है। इस लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक चेक वाली शर्ट का यूज़ किया है और इस शर्ट को आप एज अ श्रग की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, इसी तरीके से ओपन करके। और यहाँ पर आप इसको बटन लगाकर भी, यहाँ पर मैं आपको वो भी दिखाऊंगी, बटन लगाकर भी आप इसको इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं। और नेक्स्ट लुक में मैंने इसी में थोड़ा सा वेरिएशन दिया है। यहाँ पर हम शर्ट के बटन को ओपन करके यहाँ पर एक नॉट लगा लेंगे तो ये हमारा जैकेट का लुक देगी और ये लुक भी काफ़ी अच्छा लग रहा है और बहुत ही डिसेंट लुक है ये। इस लुक के साथ बहुत ज़्यादा ज्वेलरी का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, ये लुक वैसे ही सिंपल ही परफेक्ट लग रहा है। चाहे तो लुक को कंप्लीट करने के लिए एक वॉच या ब्रेसलेट का यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर किसी भी टाइप की कोई भी एसेसरीज़ का यूज़ नहीं किया है। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पर ये मेरी पुरानी kurti के साथ का एक पोचू है, उसी को यूज़ करूँगी। ये इससे परफेक्ट मैच हो रहा है और उसी के साथ का पैंट मैं यहाँ यूज़ करूँगी। ये लुक मेरा पर्सनली काफ़ी फेवरेट है। ये मेरी एक पुरानी kurti है जो लुक आप अभी देख रहे थे। यहाँ पर एसेसरीज़ में मैंने ये ब्लू कलर के टेसल इयरिंग्स का यूज़ किया है और ये बिल्कुल मैच हो रहे हैं इसके साथ। ये सारे लुक्स को क्रिएट करने के लिए ज़रूरी नहीं है आप इस kurti को परचेज़ करें, आपके पास कोई भी प्लेन kurti होगी तो इस टाइप के लुक आप क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर ये गोल्डन जैकेट और ये गोल्डन कलर का मेरा एक स्कर्ट है उसका यूज़ किया है। और ये जैकेट एक diy जैकेट है। मेरे पास ये गोल्डन कलर का ब्लाउज़ पीस था। मुझे इस टाइप के ब्लाउज़ पर्सनली बिल्कुल पसंद नहीं है तो मैंने इसकी जैकेट बनवा ली थी। और ये जो गोल्डन कलर की प्लेन स्कर्ट आप देख रहे हैं, ये मेरी एक पुरानी kurti के साथ की स्कर्ट है और मैंने इसको इसके साथ मैच किया है। तो आप भी अपनी क्लोथिंग को इसी तरीके से मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। चलिए आइए अब चलते हैं नेक्स्ट लुक की तरफ। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर अपनी ये प्रिंटेड kurti का यूज़ किया है। इसमें ऊपर से नीचे तक बटन्स लगे हुए हैं तो मैंने इसको ओपन कर लिया है। मैंने इसको एज अ श्रग की तरह यूज़ किया है। बाकी बटन्स मैंने नहीं लगाए हैं, बस ऊपर का एक बटन लगाया है। ये kurti को मैंने ट्रेंड से लिया था और ये काफ़ी पर्सनली मुझे पसंद है ये kurti. और नीचे मैंने यहाँ पर बॉटम में वही अपनी प्लेन स्कर्ट का यूज़ किया है, क्योंकि जो मेरी ये kurti है इसमें गोल्डन कलर के फ्लावर बने हुए हैं छोटे छोटे, तो बिल्कुल मैच हो गई है इससे। जब भी आप नई kurti को परचेज़ करें तो अपने वार्डरोब में एक बटन वाली kurti को ज़रूर इंक्लूड करें, क्योंकि बटन वाली kurti को आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आप श्रग की तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं और kurti की तरीके से भी। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए बस मैंने यहाँ पर थोड़े से चेंजेस किए। मैंने अपने उसी इंडियन लुक को वेस्टर्न लुक में कन्वर्ट कर दिया है। मैंने अपनी उस गोल्डन स्कर्ट को वहाँ से हटा दिया है और ये दो kurti को मिक्स एंड मैच किया है। इस kurti को मैंने एज अ श्रग यूज़ किया है और ये लुक भी हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है।
और
अगर आपके पास इस टाइप की बटन वाली kurti नहीं है तो आपके पास कोई भी श्रग है तो आप उसको इंक्लूड कर सकते हैं। तो चलिए आइए अब चलते हैं नेक्स्ट लुक की तरफ। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर अपनी जीन्स को वियर किया है और जीन्स के साथ मैंने यहाँ पर ये मल्टी कलर की ज्वेलरी यूज़ की है। ये ज्वेलरी काफ़ी अच्छी लग रही है और जीन्स के साथ भी ये लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है इस kurti के साथ।
ये लुक काफ़ी कॉमन और एवरग्रीन है और ये लुक काफ़ी क्लासी लगता है। इस लुक को ज़्यादातर मैं क्रिएट करती रहती हूँ। इस लुक को आप बहुत ही आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपनी कोई भी kurti और जीन्स लेनी है। अगर आपकी kurti प्रिंटेड है तो उसमें आपको सिंपल ज्वेलरी लेनी है और आपकी kurti प्लेन है तो उसमें आपको मल्टी कलर की ज्वेलरी लेनी है। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करते समय मैं आपके लिए फिर से एक इंडियन लुक लेके आई हूँ। इस लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर अपने क्रीम कलर के गोल्डन वर्क वाले प्लाजो का यूज़ किया है और ये मेरे पास एक साड़ी का एसेसरीज़ है जिसको कि पल्लू में यूज़ करते हैं। इसी साड़ी पिन को मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए हमारा ये इंडियन लुक भी कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। इसके साथ भी आप कोई भी एसेसरीज़ यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो बैंगल भी इंक्लूड कर सकते हैं। अगर आप इसके साथ बैंगल और दुपट्टा इंक्लूड करते हैं तो आपका ये परफेक्ट वेडिंग लुक रेडी हो जाएगा। अभी समर्स आ चुकी हैं और वेडिंग सीज़न भी आ चुका है तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं आपके लिए एक वेडिंग लुक लेके आई हूँ। ये ये मेरा एक शरारा है क्रीम कलर का और इसमें गोल्डन वर्क है तो इसीलिए मैंने यहाँ पर ज्वेलरी में गोल्डन इयरिंग्स पर्ल वाले, बैंगल्स पर्ल वाले और पर्ल वाला ये नेक पीस यूज़ किया है। मेरे इस क्रीम कलर के शरारे में गोल्डन वर्क हुआ है, इसीलिए मैंने इसमें पूरी गोल्डन ज्वेलरी और ये क्रीम कलर का दुपट्टा यूज़ किया है। तो इस तरीके से आप अपनी किसी भी प्लेन kurti के साथ वेडिंग लुक क्रिएट कर सकते हैं। जस्ट आइडिया के लिए मैंने आपको बताया है, आपके पास कोई भी प्लेन kurti हो तो आप ज्वेलरी और दुपट्टा और जो नीचे का कोई भी आप शरारे की जगह पे लहंगा ले सकते हैं तो इस लुक को आप क्रिएट कर सकते हैं। आप अपने किसी भी पुराने लहंगे के साथ इस लुक को क्रिएट कर सकती हैं, बस आपको अपने ब्लाउज़ को रिप्लेस कर देना है kurti के साथ। जैसे कि अभी वेडिंग सीज़न आने वाला है तो मैं आपके लिए बहुत जल्द बहुत सारे वीडियोस लेके आने वाली हूँ वेडिंग hacks पर, जिसमें कि आप अपने पुराने कपड़ों के साथ न्यू लुक क्रिएट कर सकते हैं वेडिंग सीज़न में। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए बस मैंने यहाँ पर थोड़े से चेंजेस किए हैं। मैंने अपना उस दुपट्टे और ज्वेलरी को हटाकर अपनी वही गोल्डन वाली जैकेट का यूज़ किया है। आप किसी भी छोटे मोटे फंक्शन में जाने के लिए इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि इंगेजमेंट में, या फिर अगर आप हल्दी में जा रहे हैं तो इसकी जगह पर येलो kurti को इंक्लूड कर लीजिएगा। अगर आप मेहंदी में जा रहे हैं तो ग्रीन कलर की kurti. तो चलिए आइए अब चलते हैं नेक्स्ट लुक की तरफ। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर ये अपने चेक वाले श्रग का यूज़ किया है और मेरे ये kurti थोड़ी लूज़ है तो मैंने ऊपर से बेल्ट का यूज़ किया है। इस लुक को आप बहुत ही आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपकी kurti प्लेन है तो आप प्रिंटेड श्रग ले सकते हैं और अगर आपकी प्रिंटेड kurti है तो आप कोई भी प्लेन श्रग ले सकते हैं और आपका ये लुक बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और अगर आपके पास इस टाइप के श्रग नहीं है तो आप अपने वार्डरोब में दो या तीन श्रग ज़रूर इंक्लूड कीजिए। इस टाइप के, इस टाइप के श्रग को आप किसी भी ड्रेस के साथ इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे साड़ी के साथ, जीन्स के साथ या फिर किसी kurti के साथ। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर अगेन श्रग का यूज़ किया है। ये मेरे पास ब्लू कलर का प्रिंटेड श्रग था तो मैंने यहाँ पर ये ब्लू कलर के टैसल इयरिंग्स यूज़ किए हैं और ये वाइट रंग की वैली का यूज़ किया है। तो ये लुक भी देखो बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है क्योंकि kurti में ब्लू कलर है तो इस श्रग में भी ब्लू और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन है, तो ये श्रग भी बिल्कुल मेरा इस kurti के साथ परफेक्ट मैच हो रहा है। तो इस लुक को मैंने इसलिए क्रिएट करके दिखाया है आपको। Kurti के साथ मैंने इसीलिए इतने सारे लुक्स को क्रिएट करके दिखाया है जिससे कि आप कोई ना कोई लुक अपने ड्रेस के साथ ज़रूर क्रिएट कर सकें।
अगर मेरा ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका इनमें से फेवरेट लुक कौन सा था। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.